Hello friends, my name is KAJAL और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। और फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं UP DElEd 1st semester subject Hindi. और फ्रेंड्स, आप सभी को हम बता दें कि pavan series के जितने भी अति लघु उत्तरीय प्रश्न थे हमने डिस्कस कर लिया। तो फ्रेंड्स, अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं तो सिंपल आप सभी को प्लेलिस्ट में वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हो। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स मित्रों को भी शेयर कर सकते हो आप। और ये जितने भी आज के प्रश्न हैं ये राजन गाइड से हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, जिसमें सबसे पहला जो आपका प्रश्न है कि ध्वनि क्या है। तो ध्वनि की जो आंसर हो जाता है कि भाषा की सबसे छोटी और सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो इकाई है वो क्या है, ध्वनि है। प्रश्न नंबर सेकंड है कि भाषा किसे कहते हैं। तो ध्वनि चिन्हों की समष्टि को ही हम क्या बोलते हैं, भाषा कहते हैं। प्रश्न नंबर थर्ड है कि भाषा निर्माण का ढांचा किस प्र, किस पर निर्भर करता है। तो भाषा निर्माण का संपूर्ण ढांचा ध्वनि संकेतों पर ही निर्भर करता है। अगला प्रश्न है कि ध्वनि विज्ञान का संबंध किससे है। तो फ्रेंड्स, ध्वनि विज्ञान का संबंध जो है वो श्रवण कौशल से। बहुत ही महत्वपूर्ण ये प्रश्न है। ध्वनि विज्ञान का संबंध किससे है? तो ध्वनि विज्ञान का जो रिलेशन है, संबंध है, वो किससे है? तो श्रवण कौशल से, यानी सुनने के कौशल से है। अगला फिफ्थ आपका प्रश्न है कि हिंदी भाषा में स्वर और व्यंजन कितने होते हैं। तो हिंदी भाषा में स्वरों की संख्या जो होती है वो ग्यारह होती है और व्यंजनों की जो संख्या होती है वो होती है तैंतीस। स्वर, अगला सिक्स प्रश्न है कि स्वर किसे कहते हैं। तो जिन वर्णों का उच्चारण बिना अवरोध के मुंह से निकलता है उसे हम स्वर कहते हैं। जैसे हिंदी में अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, कुल ये क्या है, ग्यारह स्वर होते हैं। उसी प्रकार से अगर पूछे व्यंजन किसे कहते हैं तो व्यंजन वह है जो जो स्वतंत्र नहीं होता है और ये स्वरों की सहायता से ही बोला जाता है। ठीक है, जैसे क हलंत प्लस अ को मिलाकर पूरे क का निर्माण हुआ है। ख प्लस ख ख हलंत प्लस अ को मिलाकर पूरे ख का निर्माण हुआ है। ग हलंत प्लस अ को मिलाकर पूरे ग का निर्माण हुआ है। तो आप यहाँ देख सकते हो कि हमें व्यंजन के लिए स्वरों की आवश्यकता पड़ती है, तो इसलिए व्यंजन का अगर परिभाषा पूछे तो आप बहुत ही आसानी से लिख सकते हो।
अगला आपका प्रश्न है सेवन की दीर्घ स्वर किसे कहते हैं? तो इन शब्दों का उच्चारण करने में ह्रस्व स्वरों की अपेक्षा बहुत अधिक समय लगता है। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है एक ह्रस्व स्वर होता है, दीर्घ स्वर होता है, उसके बाद प्लुप्त स्वर होता है। ह्रस्व स्वर सबसे पहले जानने का प्रयास करेंगे कि ह्रस्व स्वर क्या होता है। ह्रस्व स्वर की जो डिफिनेशन होता है कि ऐसा वर्ड जिनको उच्चारण करने में और या आप कह सकते हो जिनकी मात्रा केवल एक हो, ठीक है, उसे हम ह्रस्व स्वर कहते हैं। जैसे अ, ई, ओ, ये सभी क्या है, ह्रस्व स्वर है। उसी प्रकार दीर्घ स्वर जैसे कि यहाँ पे दिया गया है कि इन शब्दों का उच्चारण करने में ह्रस्व स्वरों की अपेक्षा बहुत अधिक समय लगता है, या आप द्विमात्रा भी कह सकते हो, ठीक है, और उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। जैसे आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ऐ, ए, औ और औ। तो ये आप सभी क्या हो गए, दीर्घ स्वर हो गए। बात करते हैं प्लुप्त स्वर। प्लुप्त स्वर की परिभाषा क्या होती है? प्लुप्त स्वर ऐसा वर्ड जिनको बोलने में ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर की अपेक्षा बहुत ज्यादा टाइम लगता है, उसको हम प्लुप्त स्वर कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप किसी को बुलाते हो या ओम का उच्चारण करते हो तो बहुत ज्यादा टाइम लगता है, ठीक है, तो इसको हम किस स्वर में रखते हैं, तो प्लुप्त स्वर में रखते हैं। अगला आठवां प्रश्न है कि अस्पर्शी व्यंजन किसे कहते हैं? अस्पर्शी व्यंजन किसे कहते हैं, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। जब मुख द्वार को बंद करके, ठीक है, जब मुख द्वार को बंद करके खोलते हैं जिससे हवा उच्चारण स्थानों को स्पर्श करती है। जैसे कि फ्रेंड्स हमने स्वर देखा था, तो जो स्वर होता है वो बिना किसी अवरोध के, बिना किसी स्पर्श के हम उसको उच्चारण कर सकते हैं। लेकिन जो व्यंजन है हमारे, जब हम उच्चारण करते हैं तो जीवा हमारे मतलब जो मुख गुहा होता है उसमें रगड़ खाती है, ठीक है, यानी रगड़ कर निकलती है। तो इस प्रकार जो स्पर्शी व्यंजन होता है जब मुख द्वार को बंद करके खोलते हैं जिससे हवा उच्चारण स्थानों क्या करती है, स्पर्श करती है, जिसके लिए आप कह सकते हो जो आपका स्पर्शी हो जाता है वो क, ख, ग, घ, ट, ठ, ढ, जो आपका आ, जो पांचवा वर्ड हो जाता है, ठीक है, वो क्या होता है, नासिका वर्ड हो जाता है। तो इसलिए इसमें उसको ऐड नहीं किया जाएगा। स्पर्शी व्यंजन में ये सभी वर्ड आ जाते हैं, क, ख, ग, घ, ट, ठ, ढ, ठ, त, थ, ध, प, फ, ब, म, भ, म नहीं आएगा, ठीक है, म जो होता है वो नासिका वर्ड से बोला जाता है। अगला आपका प्रश्न है कि स्पर्श व संघर्षी व्यंजन किसे कहते हैं? देखिए यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। स्पर्श व संघर्षी, नाम से ही लगता है ना, संघर्षी, स्पर्शी व संघर्षी व्यंजन किसे कहते हैं? अभी जस्ट हमने देखा स्पर्शी व्यंजन, लेकिन क्या है ये स्पर्श या आप कह सकते हो संघर्षी व्यंजन किसे कहते हैं? तो जब मुख द्वार को बंद करके इस प्रकार बोलते हैं कि हवा स्थानों को कुछ रगड़ती हुई ठीक है, कुछ रगड़ती हुई चलती है तो उसे हम क्या बोलते हैं, संघर्षी व्यंजन कहते हैं। जैसे अगर आप च का उच्चारण करते हो तो जैसे च, तो जब च आप बोलते हो तो एक रगड़ करके हवा तो स्पर्श करती है लेकिन रगड़ के साथ निकलती है, तो इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, स्पर्श संघर्षी बोलते हैं। संघर्ष करती है, आप इस तरीके से रिलेट कर सकते हो, संघर्ष करती है यानी जब हम किसी भी वर्ड का उच्चारण करते हैं, ठीक है, यानी मुख द्वार को बंद करके खोलते हैं तो क्या होता है, जो हवा होता है वो स्पर्श तो करता है लेकिन साथ में रगड़ के साथ निकलता है। इसको हम स्पर्श व्यंजन, स्पर्श संघर्षी व्यंजन कहते हैं, जिसमें आपका च, छ, ज, झ आ जाता है। ठीक है, अगला जो आपका प्रश्न है कि भाषा के कितने रूप होते हैं। तो भाषा के कितने रूप होते हैं, तो भाषा के जो है दो रूप होते हैं, एक तो लिखित होता है और दूसरा मौखिक होता है। आप सभी को पता है कि जैसे कि लिखित और मौखिक भाषा क्यों इन दोनों को बोला गया है। जैसे कि फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि अगर कोई व्यक्ति अपना अभिव्यक्ति किसी के सामने या अपना भाव या अपना विचार किसी के सामने प्रकट करना चाहता है तो वो बोलकर या किसी पत्र के माध्यम से वो अपना अभिव्यक्ति बता सकता है। इसलिए यहाँ पर बोला गया है कि भाषा के कितने रूप है, तो भाषा के दो रूप है, लिखित एवं मौखिक। अगला आपका प्रश्न है ग्यारह नंबर की, अग्नि, अमृत तथा गणेश के दो दो समानार्थक शब्द लिखिए। यानी अग्नि, अमृत तथा गणेश के दो दो समानार्थक शब्द, यानी BTC 2016 का पूछा हुआ प्रश्न है, जिसमें अग्नि का जो समानार्थक या आप कह सकते हो पर्यायवाची, देखिए अनल पावक, ठीक है, अमृत का पीयूष सुधा, गणेश का लंबोदर गणपति, तो ये सब एक ही अर्थ होगा इसका। अगला अगला जो है कि शब्द एवं पद से आप क्या समझते हो, ठीक है, शब्द एवं पद से आप क्या समझते हो, इसका आंसर कीजिए। तो वर्डों के सार्थक मेल को हम शब्द तथा कविता के कुछ पंक्तियों के मेल को हम पद कहते हैं। यानी जब हम वर्डों को मेल करते हैं तो उसको हम शब्द कहते हैं। और फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि शब्दों को मिलाकर वाक्य बनता है। उसी प्रकार यहाँ पूछा है कि शब्द एवं पद में क्या डिफरेंट है। तो जब वर्ड मिलते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, जैसे कि शब्द लिखना है तो शब्द में पहले बड़ा श मिलेगा, फिर आधा व, फिर द, तो इस तरीके से हमारा एक शब्द तैयार हुआ, यानी हमने शब्द लिखना सीखा। उसी प्रकार से जब आप कपि, जो कविता कविताएं होती है उनकी कुछ पंक्तियों को आप जब आपस में मेल यानी ऐड करते हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, पद कहते हैं। तो I hope कि आपको बहुत ही आसानी के साथ क्लियर हो गया होगा। उसी प्रकार से थर्टीन जो आपका प्रश्न है कि अंश एवं अंश में क्या अंतर है, अंश एवं अंश में क्या अंतर है। तो देखिए एक अंश का जो मतलब होता है, हमने कई बार इसको डिस्कस किया है, एक अंश का जो मतलब होता है वो होता है कंधा, और एक अंश का जो मतलब होता है वो होता है भाग। deled 2018 का ये पूछा हुआ प्रश्न है और BTC 2016 में भी पूछा है, तो खुद ही सोच सकते हो, इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि कई बार पूछ चुका है।
अगला जो आपका प्रश्न है कि अज्ञ और उन्मुख शब्द का क्रमशः विलोम लिखिए। तो अज्ञ का जो विलोम हो जाता है विज्ञ और उन्मुख का जो विलोम होता है वो होता है विमुख। ठीक है, अगला फिफ्टीन प्रश्न है कि भृंग और विटप शब्द के क्रमशः दो दो पर्यायवाची लिखिए। तो भृंग और विटप शब्द के क्रमशः दो दो पर्यायवाची, जिसमें भृंग का जो हो जाता है पर्यायवाची मधुकर भौरा और विटप का जो हो जाता है तारु तरु और पादप। अगला आपका प्रश्न है कि श्रुतलेख का क्या उद्देश्य है, इसके बारे में बताइए, जो कि 2015 और 2015 सेकेंड में ये प्रश्न पूछा है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है और deled 2018 में भी पूछा है, यानी दो साल के गैपिंग के बाद ये मतलब 2015 में पूछा और इस तरीके से 2018 में भी पूछा है। तो इस तरीके से भी आप अपना क्वेश्चन पेपर तैयार कर सकते हो। ठीक है, 2000 मतलब कि 2015 के बाद और 16 16 में नहीं पूछा है, 17 में नहीं पूछा, 18 में पूछा है। तो इस तरीके से अगर आप क्वेश्चन तैयार करते हो तो, और मैं आप सभी को पेपर के जिस तरीके से एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं वैसे भी मैं आप सभी को इस चैनल के माध्यम से करवाने वाली हूँ पेपर के जैसे। देखिए ये जो आपका प्रश्न है कि श्रुतलेख का अर्थ एवं महत्व बताइए, तो श्रुतलेख को अंग्रेजी भाषा में डिरेक्ट डिरेक्टेशन कहते हैं। हमने pavan सीरीज में ये क्वेश्चन डिस्कस भी किया था। यानी अध्यापक बच्चों को कक्षा पाँच में ही सुलेख या श्रुतलेख की शिक्षा देना शुरू कर दे तो अच्छा होगा। श्रुतलेख सुनकर लिखा जाता है, शिक्षक बोलता जाता है और छात्र उसे लिखते जाते हैं। श्रुतलेखन का उद्देश्य जो होता है शब्द तथा वाक्यों को दुरुस्त करना और सबसे महत्वपूर्ण लिखने की तीव्रता का विकास करना। क्योंकि फ्रेंड्स जब हम तक, जैसे कि अगर सैम्पल पर जब तक लिखाया जाता है तो हम बहुत ही स्लोली स्लोली लिखना मतलब तभी तक जानते हैं। स्टार्टिंग जो हमारा होता है वो तीव्र नहीं होता है, लेकिन अगर शिक्षक बोलता है और उसको सुनकर लिखना होता है तो इससे जो गति होती है वो आपकी लिखने की स्पीड जो होती है वो बढ़ती जाती है। तो सबसे महत्वपूर्ण श्रुतलेख का अगर महत्व पूछे इससे क्या बेनिफिट होता है, तो इसका जो आंसर होगा कि श्रुत लेखन से जो लिखावट होती है उसमें तीव्रता आती है। ठीक है, अगला सेवेंटीन प्रश्न है कि छह वर्ण किसके योग से बना है, यानी जो छह वर्ण है वो किसके योग से बना है। BTC 2017 का पूछा हुआ प्रश्न है। तो क हलंत प्लस खटकोर वाले श को मिलाकर हमारे पूरे छह का निर्माण हुआ है। व्यंजन का अभिप्राय स्पष्ट कीजिए, BTC 2017 का पूछा हुआ प्रश्न है, या व्यंजन किसे कहते हैं। तो जिन जिन वर्णों के उच्चारण में मुख से निकलने वाली वायु के मार्ग में विभिन्न अवरोध या विभिन्न अंगों के टकराने के कारण अवरोधकता आती है उन्हें व्यंजन कहते हैं और ये स्वर की मदद से उच्चारित की जाती है। फॉर एग्जाम्पल जितने भी क से लेकर क ख ग घ, ठीक है, यानी स्वर को छोड़कर जितने भी होते हैं वो क्या होते हैं, व्यंजन होते हैं। उसी प्रकार से अगला जो आपका 19 प्रश्न है कि हिंदी भाषा के कौशलों के नाम लिखिए, जो कि BTC 2017 का पूछा हुआ प्रश्न है। हिंदी भाषा के कौशल कौन कौन से हैं, जैसे कि हमने शिक्षण अधिगम में भी देखा देखा था कि भाषा सीखने की दक्षता क्या क्या है, तो हमने देखा था सुनना, बोलना, लिखना, पढ़ना। उसी प्रकार से हिंदी में भी दिया है कि हिंदी भाषा के कौशल के नाम लिखिए। तो हिंदी भाषा के कौशल जो हो जाते हैं, सुनना हो गया, बोलना हो गया, पढ़ना हो गया, लिखना हो गया। ठीक है, अगला जो आपका ट्वेंटी प्रश्न है कि अनुनासिक किसे कहते हैं। देखिए एक अनुस्वार होता है और एक क्या होता है, अनुनासिक। तो हमने अनुस्वार हमको पता है कि जो बिंदी होता है, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, अनुस्वार। और अनुनासिक यानी आप खुद ही देखो नासिक यानी जो नासिका से उच्चारित किया जाता है और जो पांचवा वर्ण होता है उसे ही हम नासिका वर्ण या अनुनासिक वर्ण कहते हैं। तो जब मुख द्वार बंद करके खोला जाता है किंतु साथ ही नासिका वियर भी खुला रहता है, उसे हम क्या बोलते हैं, अनुनासिक कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो आपका जिसे हम अंगा, ठीक है, या इसको पढ़ते हैं और इसका जो उच्चारण सही रूप से होता है वो होता है न्यो, ठीक है, ड़ हो गया, नौ हो गया, म हो गया, ये सभी क्या है, अनुनासिक होते हैं। अगला जो आपका प्रश्न है कि पार्श्विक किसे कहते हैं, 21 प्रश्न है कि पार्श्विक किसे कहते हैं। तो इसमें मुख द्वार मध्य में बंद हो जाता है, ठीक है, यानी जो हमारा मुख द्वार होता है ये क्या होता है, मध्य में बंद हो जाता है और हवा दोनों ओर से निकलती है, उसे हम पार्श्विक कहते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पार्श्विक वर्ण तो आप सभी को पता है कि इसमें लॉ आता है, इसका उदाहरण लॉ है, लेकिन डेफिनेशन सबसे महत्वपूर्ण है। यानी जो हमारा मुख्य द्वार है, जब हम मुख्य द्वार मध्य में क्या होता है, बंद हो जाता है और जो हवा होता है वो दोनों ओर से निकल जाती है, जैसे ल। तो अब खुद देखो ना, जो आ, जो मध्य में क्या हो रहा है, बंद हो जा रहा है, और जो उच्चारण होता है तो जो हवा होता है दोनों साइड से, जैसे फिर से आप एक बार उच्चारण जरूर करके देखिए, ठीक है, ल। तो आप यहाँ देख सकते हो जो जो हमारा जीभ है वो क्या, ल जब आप बोल रहे हो तो पीछे से मुड़ के बीच में क्या हो रहा है, रुक जा रहा है और दोनों दोनों तरफ से साइड से हवा निकल रही है। तो इस प्रकार से हम क्या बोलते हैं, ये जो होता है ये पार्श्विक वर्ण इसे हम कहते हैं। यानी मुख द्वार मध्य में बंद हो जाता है और हवा जो है वो दोनों ओर से निकल जाती है, उसे हम पार्श्विक वर्ण कहते हैं, जैसे ल। अगला आपका प्रश्न है कि लुंठित तथा लोड़ित किसे कहते हैं। तो लुंठित तथा लोड़ित आप सभी को पता है, लुंठित वर्ण जो र होता है, फॉर एग्जाम्पल तो र आप सभी को मालूम है, लेकिन डेफिनेशन सबसे महत्वपूर्ण है। इसमें मुख द्वार जीभ की नोक नोक से शीघ्र ही बंद हो जाता है, यानी जो मुख द्वार जो हमारा मुंह होता है जीभ की नोक से शीघ्र ही बंद हो जाता है और दो तीन बार क्या होता है, खुलता है, जैसे र, ठीक है, र जो आप देख सकते हो नोक नोक के इफेक्ट पड़ रहे हैं ना, र। तो यहाँ पर इसको हम क्या बोलते हैं, लुंठित। यानी इसका जो परिभाषा होता है, इसमें जो मुख द्वार होता है जीभ की नोक से शीघ्र ही बंद हो जाता है। जैसे फिर फिर एक बार उच्चारण करिए र, तो जो हमारा जो मुख द्वार है वो क्या होता है, बंद हो जाता है शीघ्र ही, और दो तीन बार खुलता है। यथा इसे हम क्या बोलते हैं, लुंठित या लोड़ित कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल इसका जो उदाहरण हो जाएगा वो हो जाएगा र। ट्वेंटी थ्री प्रश्न है कि अर्धस्वर किसे कहते हैं? तो इनको बोलने से मुख द्वार बहुत संकरा हो जाता है, ठीक है, बहुत संकरा हो जाता है और हवा स्वर के समान मध्य से निकल जाती है। जैसे कि आप कह सकते हो कि इसको मतलब उतना रगड़ नहीं खाता है, ठीक है, अर्धस्वर, ठीक है, अर्धस्वर इसे हम कहते हैं, जैसे य व। तो इसका जो डिफिनीशन हो जाता है कि अगर हम इनका उच्चारण करते हैं तो जो हमारा मुख द्वार है बहुत संकरा हो जाता है और हवा स्वर के समान मध्य निकल जाती है। जैसे कि हमने स्वर, आप सभी को पता है स्वर की जो परिभाषा होती है वो बिना किसी अवरोध के हम किसी भी वर्ड का उच्चारण कर सकते हैं, वही क्या होता है हमारा स्वर, स्वर कहते हैं। उसी प्रकार से जो आपका अर्ध स्वर होता है वही है, यानी जो हवा है स्वर के समान ही मध्य से निकल जाता है, जैसे रगड़ नहीं खाता है, शंकरा हो जाता है य व, ठीक। तो मध्य से जो होता है जो हवा वो निकल जाता है, उसे हम अर्धस्वर कहते हैं, ठीक है। अगला जो आपका प्रश्न है ट्वेंटी फोर की अक्षर समूह का दूसरा नाम क्या है? तो अक्षर समूह का दूसरा नाम जो है वो है वर्णमाला। ट्वेंटी फाइव प्रश्न है कि देवनागरी लिपि की क्या विशेषता है? तो देवनागरी लिपि सुंदर एवं स्पष्ट है, हमारा मूल साहित्य इसी लिपि में संरक्षित है। ट्वेंटी सिक्स प्रश्न है कि भावों तथा विचारों के आदान प्रदान का कौन सा माध्यम है? तो भाव और विचारों का आदान प्रदान का जो माध्यम है वो क्या है? भाषा है। अगला प्रश्न है ट्वेंटी सेवन लास्ट आज का प्रश्न है कि मनोभावों को बोलकर प्रकट करने का कौन सा माध्यम है? तो मनोभावों को बोलकर व्यक्त करने का माध्यम जो है वो मौखिक भाषा है, ठीक है। अगर वही होता मनोभावों को लिखकर प्रकट करने का कौन सा माध्यम है, तो हमारा वहां पर आंसर आंसर जो होता है कि मनोभावों को लिखकर व्यक्त करने का जो माध्यम होता है वो लिखित भाषा है। तो आज के जितने भी हिंदी के प्रश्न थे बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। आप इसका बहुत ही आसानी के साथ रिवीजन कर सकते हो, बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नौ बजे एंड दस बजे वाली क्लास में। आप जो अपना प्रिपरेशन है बहुत ही अच्छे ढंग से करते रहिए, ठीक है। तो वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ गाइज लाइक कर सकते हो और अपने फ्रेंड्स मित्रों को भी शेयर कर सकते हो आप। तो मिलते हैं, आप अपना अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए। Thanks for watching, take care and best of luck.